जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th का साइंस का पार्ट फोर करने वाले हैं objective का। और आज के इस वीडियो में हम आपसे चालीस mcq पूछेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपका आने वाला एग्जाम जो 21 February को आप लोगों को होने वाला है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। और इसे यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। यदि आप सब्जेक्टिव की तैयारी करना चाहते हो तो आप हमारे WhatsApp Channel से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको सारा कुछ प्रोवाइड करवा दिया जा रहा है ताकि आप लोगों की तैयारी अच्छे से हो पाए। क्योंकि आप लोगों के पास अब इतना समय नहीं है कि सब्जेक्टिव का वीडियो देखकर पहले उतारोगे फिर याद करोगे। तो डायरेक्ट जाइए हमारे WhatsApp Channel पे, वहाँ से आप सारे चीज़ को एक्सेस कर पाओगे। देखिए यहाँ पे सबसे पहला सवाल आपसे पूछा गया है, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखेंगे। इस तरह का सवाल जो है आता है एग्जाम में बाबू, ठीक है। राइट आंसर फोकस दूरी के दुगनी दूरी पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है हमारा, ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं। तो ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को कहते हैं मुख्य अक्ष, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं, कह रहा है दाढ़ी बनाने के लिए किस प्रकार के दर्पण का हम लोग प्रयोग करते हैं। Right answer option number C, अवतल दर्पण का। क्वेश्चन नंबर चार में कहा जा रहा है अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है, यानी अवतल लेंस जो है उसकी फोकस दूरी आपको बतानी है तो वो ऋणात्मक होती है। और अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है जब वस्तु कहाँ रहेगा, तो जब वस्तु को हम लोग पी तथा एफ के बीच में रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट है आपका, आँख के रंगीन भाग को क्या कहा जाता है। तो आँख का जो रंगीन भाग है उसको हम लोग आइरिस कहते हैं, परितारिका कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, सामान्य नेत्र की दूर बिंदु क्या होती है। तो सामान्य नेत्र की जो दूर बिंदु होती है वो अनंत होती है, याद रखिएगा। और आप लोगों को कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है सामान्य नेत्र की निकटतम बिंदु क्या होती है, ठीक है। चलिए, प्रतिदिन सूर्योदय एवं सूर्यास्त के बीच लगभग कितने मिनट का अंतर होता है। तो प्रतिदिन सूर्योदय और सूर्यास्त में जो समय का जो अंतर होता है वो आपको बताना है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के बीच लगभग कितने मिनट का अंतर होता है ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर ए, दो मिनट का। नेक्स्ट है आपका, दृष्टि दोष मुख्यतः होता है कितने प्रकार का होता है, एक दो तीन होता है, कितने होता है तो तीन प्रकार का होता है। किसी विद्युत बल्ब का अनु अनुपमंतांक 220 वोल्ट है और 100 वाट है। जब इसे 110 वोल्ट से प्रचलित किया जाता है तो इसके द्वारा उपयुक्त शक्ति कितनी होती है। आप लोग इसको क्या करो, बना करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दो जल्दी से वीडियो रोक करके। हम इसके लिए जो न्यूमेरिकल है उसके लिए स्पेशल वीडियो अलग से लेकर आएंगे जिसमें इन सब सवालों को शामिल किया जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर अलेवंथ में आपसे पूछा जा रहा है कूलम आवेश का कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो एक कूलम आवेश का जो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो है zero point six into ten पे पावर नाइनटीन कूलम, ठीक है, नाइनटीन इलेक्ट्रॉन होगा, कूलम बोल रहे हैं हम, ठीक है। तो आवेश है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र सबसे अधिक प्रबल होता है कहाँ पे आपको बतानी है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चुंबक के ध्रुव पर।
उपयोगी पवन ऊर्जा प्राप्त करने हेतु पवनों का न्यूनतम वेग क्या होना चाहिए? तो पवनों का जो न्यूनतम वेग होना चाहिए कम से कम पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। और ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है। अम्ल एवं क्षारक के बीच की अभिक्रिया क्या कहलाती है? अम्ल और क्षारक के बीच की जो अभिक्रिया होती है वो उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाएगी। साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट का बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो ये जो है आपका ऑप्शन नंबर बी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आइए, कह रहा है B A C L two N A two S O four और फिर है B A S O four plus N A C L जो है वो किस प्रकार का अभिक्रिया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी द्विविस्थापन अभिक्रिया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में कहा जा रहा है कि उदासीनीकरण अभिक्रिया से प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है हमें? तो लवण और जल दोनों प्राप्त होगा। पदार्थ ए बी सी डी का पीएच मान आपको दे दिया है, इनमें से कौन पदार्थ जो है वो अम्ल है, और जानते हैं जो अम्ल होता है वो सात से कम होता है, तो ये जो दो किसको प्रेजेंट कर रहा है, ए को प्रेजेंट कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइनटीन पे, कह रहा है एंटीएसिड का उदाहरण क्या है आपको बतानी है, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी में, कौन सा पदार्थ क्लोरीन से अभिक्रिया करके विरंजक चूर्ण बना लेता है? तो क्लोरीन से अभिक्रिया करके सी एस ओ फोर जो है विरंजक चूर्ण बना लेता है। उदय उभयधर्मी ऑक्साइड के जो उदाहरण आपको बताना है कौन कौन है, तो यहाँ पर A L two O three भी होगा और ये भी होगा, जेड एन ओ भी होगा, तो दोनों हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कांसा मिश्र धातु है, किसका आपको बतानी है, तो कांसा जो है C U plus S N का क्या है, मिश्र धातु, यानी कॉपर और टिन का। चाकू से काटा जा, काटा जा सकने वाला जो धातु है वो कौन है आपको बतानी है, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सोडियम। इनमें से किस तत्व में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात है, तो किस तत्व का जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात है आपको बतानी है। तो यहाँ पर अगर आप इसको जोड़ोगे तो हो जाएगा आठ दो दस सात सत्रह, यानी कि क्लोरीन। ठीक है, याद है। चलो, निम्न में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है आपको बतानी है, तो राइट आंसर हो जाएगा मीथेन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ये कथन जो है वो असत्य है। बेंजीन का अनुसूत्र आपको यहाँ पे बताना है, तो बेंजीन का जो अनुसूत्र होगा वो हो जाएगा सी सिक्स एच सिक्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी सेवन में कहा जा रहा है कि इनमें से कौन सा धातु जो है उपधातु नहीं है, तो कौन सा धातु यहाँ पे उपधातु नहीं है, तो हाइड्रोजन। पायरुवेट के विखंडन से यह C O two H two O तथा ऊर्जा देता है, यह क्रिया होती है, तो यह क्रिया कहाँ होती है आपको बताना है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। ठीक है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन का भाग में होता है फूल, जड़, तना। वाष्पोत्सर्जन कहाँ होता है, पत्ती में होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पत्ती में होगा। आमाशय में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो आमाशय में जो एंजाइम पाया जाता है वो ट्रिप्सिन एंजाइम पाया जाता है, याद रखना है। दो तंत्रिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, तो दो तंत्रिका तंत्रिकाओं के मध्य जो खाली स्थान होता है उसको हम लोग सिनेप्स कहते हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है आपका फल को पकाने के लिए कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है, तो फल को पकाने के लिए जो हार्मोन है वो है एथिलीन। ठीक है, मलेरिया परजीवी का नाम क्या है आपको बतानी है। राइट आंसर होगा प्लाज्मोडियम, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है आपका निम्न में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा शुक्रवाहिका। मानव शरीर में किस सामान्य कोशिका में गुणसूत्रों की कितने युग्म होते हैं? तो ये जो गुणसूत्रों के युग्म होते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 23 हो जाएगा। नेक्स्ट है मानव में के स्त्री में लिंग गुणसूत्र होते हैं। मानव के स्त्री में जो लिंग गुणसूत्र होगा वो आपको बताना है, तो वो एक्स एक्स होता है, ठीक है। और पुरुष में कितना होता है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जल्दी से बता दीजिए। 37 में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा जैव अनमनीकरण पदार्थ है? तो right answer option number A DDT, ठीक है। डीडीटी का फुल फॉर्म होता है डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन, ठीक है, इसको आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट देखिए क्या है हमारा, पेड़ पौधे जंतु तथा सूक्ष्मजीव पर्यावरण के कैसे घटक हैं? तो ये सभी जो पर्यावरण के क्या हैं बताइए, जैविक घटक हैं। क्या है? जैविक घटक हैं। ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत पवन ऊर्जा हो जाएगा। कुलह जल संयोजन की एक पुरानी विधि है, यह निम्नलिखित में से किस प्रदेश में उपयोग में लाई जाती है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हिमालय प्रदेश में। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। इसके अलावा सब्जेक्टिव के लिए आप हमारे WhatsApp Channel को जरूर ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या नहीं तो दिए गए नंबर पे भी आप संपर्क करके ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आपको इंपॉर्टेंट नोट्स प्रोवाइड करवाया जा रहा है। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.